हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। हिंदू धर्म में तुलसी को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है, इसलिए घरों में इस पवित्र पौधे को लगाकर विधि विधान से पूजा करी जाती है। कई लोग अपने दिन की शुरुआत तुलसी को जल चढ़ाकर और दीप जलाकर करते हैं। हर साल तुलसी पूजन दिवस मनाया जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल 25 दिसंबर को तुलसी पूजन दिवस मनाया जाएगा। दोस्तों, धार्मिक मान्यता के अनुसार इस दिन जो भी व्यक्ति तुलसी का पूजा करता है उस पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, जिससे कि सुख और समृद्धि का आशीर्वाद मिलता है। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कि तुलसी की पूजा का क्या महत्व है और इसकी पूजा के क्या नियम हैं। साथ ही हम इस दिन तुलसी पूजा के कौन से ऐसे उपाय करें जिससे कि हमारे सभी रुके हुए काम पूरे हो जाएं और माँ लक्ष्मी की सदैव कृपा हम पर बनी रहे। इस जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, तुलसी पूजन दिवस का बहुत महत्व है। ये देवी तुलसी की पूजा करने के लिए एक पवित्र दिन माना गया है। दोस्तों, इस दिन कुछ लोग अपने घरों में पूजा करने से पहले नए तुलसी के पौधे को लगाते हैं, जबकि कुछ लोग अपने घरों में पहले से लगे पौधे की पूजा करते हैं। दोस्तों, तुलसी अपने औषधीय गुणों के लिए भी पहचानी जाती है। इसका धार्मिक महत्व तो है ही, साथ ही औषधीय गुणों से भी ये भरपूर होती है। दोस्तों, चलिए जानते हैं कि इस दिन तुलसी माता की पूजा करने के क्या नियम हैं, हमें किस प्रकार से इस दिन पूजा करनी चाहिए। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले सुबह जल्दी उठ करके स्नान ध्यान करें। उसके बाद तुलसी माता को जल चढ़ाना चाहिए। तुलसी माता को जल चढ़ाते समय मंत्रों का उच्चारण जरूर करें। इसके बाद सिंदूर और रोली का टीका लगाएं। फिर तुलसी माता के सामने घी का दीपक जलाएं। इसके पश्चात फल और मिठाई का भोग हमें तुलसी माता को लगाना है। फिर तुलसी स्तोत्र का पाठ करें और फिर आरती करके पूजा का समापन करें। दोस्तों, इस दिन हमें तुलसी माता के आशीर्वाद के रूप में तुलसी की माला धारण करनी चाहिए। दोस्तों, तुलसी पूजन दिवस का बहुत ही धार्मिक महत्व भी है। यह देवी तुलसा की पूजा करने के लिए एक बहुत ही पवित्र दिन माना गया है। इस दिन कुछ लोग पूजा करने से पहले नई तुलसी के पौधे लगाते हैं, जबकि लोग अपने घरों में पहले से लगे हुए तुलसी के पौधे की विधि विधान से पूजा करते हैं। दोस्तों, तुलसी अपने आप में एक औषधीय गुणों से भरपूर पौधा होता है।
उसकी पूजा से परिवार में धन, समृद्धि और खुशहाली बनी रहती है। दोस्तों, माँ तुलसी को लक्ष्मी का प्रतीक भी माना जाता है और उन्हें हरिप्रिया भी कहा जाता है। ऐसे में तुलसी का पूजन बेहद ही महत्वपूर्ण माना जाता है। दोस्तों, कहते हैं जहाँ पे तुलसी का पौधा होता है वहाँ पे नकारात्मक ऊर्जा बिल्कुल भी नहीं रहती और चारों ओर सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता रहता है। साथ ही जहाँ पे तुलसी का पौधा लगा होता है वहाँ पे कीड़े मकोड़े भी नहीं आते हैं। दोस्तों, रोजाना तुलसी की पूजा करने से जगत के पालनहर्ता भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा हम पर विशेष रूप से होती है। इसके अलावा घर में हमेशा सुख और शांति बनी रहती है। तुलसी के महत्व को समझने के लिए ही हम हर साल 25 दिसंबर को तुलसी दिवस मनाते हैं। दोस्तों, मान्यता है कि तुलसी दिवस पर तुलसी का उपाय करने से व्यक्ति को जीवन में आर्थिक लाभ तो होता ही है और उसके रुके हुए सारे काम भी पूरे हो जाते हैं। तो दोस्तों, जानते हैं कि तुलसी दिवस के दिन हम किन उपायों को करें जिससे कि माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव हम पर बनी रहे और हमारे सभी रुके हुए काम पूरे हो जाएं। दोस्तों, अगर आप आर्थिक समस्याओं से जूझ रहे हैं तो तुलसी पूजन के दिन तुलसी की जड़ को लाल कपड़े में बांधकर मंदिर में रखें और इसकी प्रतिदिन पूजा करें। माना जाता है कि तुलसी की जड़ की इस तरह से पूजा करने से आर्थिक तंगी से राहत मिलती है। इसके साथ ही सुबह शाम तुलसी के पास दीपक जलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। आप तुलसी दिवस पर सुबह शाम घी का दीपक माता लक्ष्मी और तुलसी जी के सामने जलाएं। माना जाता है कि ऐसा करने से नौकरी मिलने के योग बनते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही सुखी वैवाहिक जीवन के लिए तुलसी पूजन के दिन भगवान विष्णु को चंदन का तिलक और देवी लक्ष्मी को लाल चुनरी चढ़ाएं। साथ ही तुलसी दल से भोग लगाएं। ये काम करने से दाम्पत्य जीवन में खुशियां आती हैं और जिस किसी का भी दाम्पत्य जीवन दुविधाओं से घिरा हुआ है या कोई परेशानी है, वो सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। तुलसी दिवस के दिन सुबह स्नान करके मंदिर के दोनों ओर रोली और घी मिलाकर स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। ऐसी मान्यता है कि मंदिर में स्वास्तिक बनाने से घर में सुख और शांति आती है। दोस्तों, अगर आप किसी विशेष कार्य में सफलता पाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक उपाय करना है कि तुलसी की जड़ को गंगा जल से धोकर उसकी विधि पूर्वक पूजा करें। फिर उसके बाद उस जड़ को पीले रंग के कपड़े में बांधकर रख दें और जब भी किसी जरूरी काम के लिए जाएं तो इसे अपने पास रख लें। इससे आपको अपने काम में सफलता जरूर मिलेगी।
तुलसी दिवस के दिन अगर आप अपने दुर्भाग्य को दूर करना चाहते हैं, आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, तो फिर आप तुलसी दिवस के दिन उत्तर दिशा में tulsi की जड़ के पास एक घी का दीपक जलाएं और गुड़ का भोग अर्पित करें। ऐसा करने से आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। दोस्तों, अगर ग्रह दोष से मुक्ति आप पाना चाहते हैं तो ग्रह दोष को शांत करने के लिए इस दिन tulsi की जड़ को लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपने पास रखें। इससे आपके सभी ग्रह दोष दूर हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं तो आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए आप इस दिन एक उपाय करें। आपको करना यह है कि tulsi की जड़ को चांदी के एक ताबीज में बना करके पहन लेना है। इसके साथ ही साथ नियमित रूप से आपको tulsi की पूजा करनी है। ऐसा करने से पैसों से जुड़ी जो समस्याएं हैं वो आपकी खत्म हो जाएंगी और मानसिक शांति भी मिलेगी। इसके साथ ही आप tulsi के जड़ की माला भी धारण कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपाय जो आप तुलसी पूजन दिवस के दिन अगर करेंगे तो आपको अवश्य ही लाभ प्राप्त होगा। आपकी सभी आर्थिक समस्याएं दूर हो जाएंगी। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।